तो यह इलादा किया तो यह तुल्डा ने अपनी धोनों उंग दिया उसके जपड़ें में डाली और उसे चीरा और दो हिस्से घर के फैक दिया और माने उस वक्त में हम रखा है दर है दर तो इसलिए आप वो बिचारे लोग रोने लग गए मायूस हो गए किया हलाल और हराम की कस्वर्टी हमारे पाजी असाम था यह तो खत्म हो गया आप क्या करेंगे रसूल खुदा से शिकायद की तो रसूल खुदा फर्माते हैं कि दुनिया वालो जब एक बियाद छोटा हो और बड़ा आ जाए तो छोटा मत्रूक हो जाता है ग पुले पुदाया फर्माते हैं दुनिया वालो तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है हलालो हराम की पहचान का बेहर अब ही आ गया है जो इस बच्चे से महुबत रखेगा वो हलाली जो दुशनी रखेगा ओ तो वो हरामी होगा सर्वाद पढ़ेगा जो मेरे भाईयो अजीजो इस जज़ जो बड़ी थी तो मुसीबत भी बड़ी थी आले मुहमद में एहले बैत ने जितनी तक्रीफे उठाई और किसी ने नहीं उठाई बच्चा बच्चा राहِ खुदा में कुरवान हुआ और मैदाने कर्बला में जब आशूर का दिन था तमाम असभाब साथी हर एक सबकत लेने के लिए शहादत के लिए तयार हो रहा था तो उस वकत एक बच्चा के जिसका सन तेरं साल का है और वो हाजरे खित्मत होता है अर्ज करता है आका मुझे मरने की इजाज़त देजिए तो इमाम हुसें ने फरमाया कि तू मेरे भाई हसन की निशानी है मैं तुझे मरने की कैसे इजाज़त दू तू तो अपनी मां का सहारा है रोकश अजादा एक आसन ने कहा हा का आप देखनी रहे कि मुझे मां ने हित्यार करके भेजा है आजरों को मुझे ला चांदा शाहर बरहे हावाद हुने के फारसी बलत हसता अबरा शुविक वर्दू जाह मत्रा तख्वीव में देहं आजी आपद इस फाहानी एक इन अशारत दूस करदा है कराम में तबीद हसके बाए अफ्तसाराज में कुने काशन चुरू निहार बसुविए सब कितार जब कदर के लिए चले बार्शार सफूफे मलाइक शुद्र उब्तिहान सफव है मातम परपा हुए फरिश्टू में एक-एक मासूब बच्चा है कितार के लिए तीन दिन का मूखा और प्यासा है और फरिश्टे परेशान हो गए नख्रे कुदस बजर्वतियाद पाशुना फताद कल पायाए तुन्दबाद खजानी फताद नहाद आशाहबाद ओज शरब सुव शाहदी अज्दिल कशीद नाला चुमर्ग शकस्तवाद तुन्दबाद शरब गोश शेह इमाम जब सदा दी इंके इमाम को पुकारा अचुशे रिशाद जयताफ पास दर सब जिलाद वाँ सतंब रूए जमी हम चुनब शेपाद यद भारत उसने खलक शेकर दपायमाद गुफताब आमन दूसकिर रहालत चुनी ये को बीन अदद फदा बदी हाले पर जमी आवादी है कि मेरी खबर लीजिये लेकर मैं इस आलत पे हूँ है कि मुझे आप देखने ही सकेंगे मैं कि रूआ शुर्य कार जहर कुनाइद सफू फिलश करेके जुम्लतार मार कुनाइद शुक्ता डालाए बुस्ताने महुबती कासिम चरगिया नहीं कुनी के कासिम दर राहे खुदा कुष्टे शुदे बर्लाश है समय उस पाँ अपार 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 करदन वक्तियों इमाम हुसें निर्दे शान राफो अबादन हमीर में फर्मुदन आई जाने पिदर शुम सदा करदी मन को मकेश मान तमन इस दंग रसं के हसन मंजरे उन जिन्दन आउ बहार कुनाद बास ओलते के दर वाओ यह पहमी दश्टे नमार जहूर सोलते जद्द बजर्गुवार कुनाद मशुक्यती हजीमती दिहन साकर खस्म हदी से पिदरों ओधवाद आशिकार कुनाद बाद औरी के जे उमर गुजश्ट सीजदा साल तेरा साल की उमर में चुमाओ है चार दायका से नूर बार कुनाद जे बहर जारी अम्न गरीब बेकस खेश्ट जमी जे खूल गलूर अश्क लाल जार कुनाद आदो शेयर दिगर में खरनें के वह इखताब में कुनें कुनें बहाए हैं आगा जून चरक पाशत खोश चीन खरनमम नुकल पाग हसन कासम मनम बाद चूँ अबलकम आरद गुजर शापर जिबराईल मी करत खबर परजद चूँ मुर्गे तबर्रम इसकमा दर दले अफलाक साजद आश्याँ तो जनाब शाजद आए कासम इज़न के लिए आते हैं तो मौला यह फर्माते हैं कि अपनी मां से इजाज़त लेकर आओ तुम तो उसको सारा हो बेटा मैं तुम्हें कैसे इजाज़त दू तो उसका अपने बाजु में एक तवीज़ था और उसको खोला और खोलने के पड़कर देखिए एक जब आखरे वकत था मेरे बाद के जिगर के कुटुकुडे तश्ट में मेरी पुपी ले रही थी तो उसका उन्होंने एक तवीज़ दिया था और वह तवीज़ कोना उसमें लिखा हुआ था बेटा बेटा कासम बायदाने कर्बला पे जब वक्त आ जाए तो देखना शाजाद एक वक्त से पहले तुमने अपनी जान को फिदा करना है एह एहले अदा शाजादा कासम मक्तल की तरव बड़े जनाब अबास ते उन्हें तियार किया और वो मैदाने जंग में गए तो जनाब हुसैन के आथ बुनद हो गए और बार के हिस्दी में अरद करते है आपारे लगा ये अर्दक शामी आरा है ये कितने बहादरूं से मुकाबला करने वाला है मेरा मासूम सभीर सेण है इसको गरूर को खाक में मिला दे एपारे लगा बनाशा उठाने से नहीं गभराता है रेकिन इसका गरूर खाक में मिल जाए एए एहन आदा शाजादा एकासम आगे बढ़ा उसको फिनार किया और फिर उसके चार बेटे आए उनको भी फिनार किया और 120 नारियों को फिनार करने के बाद खिन्मत इमाम में आजर हुए यतीम बेटा है जहाद करके आया है खुसाइड के मसलुमियत पर कुर्बान जाओं वो साहिल बन कर आया है कोई इनाम तलब कर रहा है शियो क्या तलब किया शाजादा एकासम ने है आजिकी या अमा है या अमा अगर एक कुट पानी का मिल जाए और प्यास के साथ मेरा जिगर टुक्ड़े हो रहा है कुर्मार जाओं साखिय कोउसर के उपार मजबूरी है बेटे को एक उड़ पानी का नहीं दे सकते अपनी अंगुष्ट मुदारक दी हैं का इसको अपने मुँ में रखो तो बारा शाजादा वहां गया पैदाने जग में गया तो एक उमरे साथ हस्दी वो कहता है कि मैं इस बच्चे को खाल पे सुलाओंगा तो किसी ने का तुम्हे शर्म नहीं आती यह मासूम बच्चा है अगर मेरे उपर भीवार करे तो मैं इसको उपर वार नहीं करूंगा यह किसकी मां का चांद का टुक्ड़ा है तु में शर्म नहीं आती लेकर वो जाले चुप कर गया और शाजादे के फरके अक्दस के उपर वार किया और एक ऐसा जलम का नेजा मारा जो पुष्ट से लेकर सीने के पार हो गया और शाजादा जीन से जमीन के उपर गिरा और आवाज दी अपने या अमा हो है चचचार मेरी खबर लीजिए तो उस वक्त इमाम हुसेद मैदान जग की तरह पड़े चाहते थे कि उस कातल को फिनार करे तो इमाम हुसेद ने जर्म लगाई और वो साथ से जिसमे निजा मारा था को उस का हाथ काटा और उस साले में चीखना शुरू किया फोट का हजूम आ गया उसको छुड़ाने के लिए और वाहिद शादाए कासिम का लाशा है जो सुपह अस्पा में पामाल हो गया और हुसेद जब सरे बाली न पहुचे आखरी वक्त था रोकर कहा बेटा मेरी मज़ूरी थी तेरी वक्त के उपर मदद ने कर सका मेरे आखा ने सब लाशे उठाए लेकित शादा कासिम का लाशा किस तरीके से उठाया एक चादर विछाई चादर सुपहन थी वह फूल चुनते रहे उसमें रखते रहे और उसका रंग सुर्क हो गया एए एहल अदा उसको ठाए हुए खेम गाह में आए अल्ला जाने खेम गाह की क्या सूरत होगी एदेखें अभी मेहदी निकलेगी यह तो हो सकता है एक उस चादर पे जो फूल रखे हुए थे जो जो भी भी आती गई और हाथ लगाती गई और हाथ सर्कोत चले गई और हाथ और हाथ और हाथ